शक्ति ही सफल्ता में बाधक है जब माता पार्वती ने भगवान शिव से पूछा कि मनुष्य अपने कारियों में अस्फल क्यों होता है तो भगवान शिव ने बताया कि आसक्ती ही सभी समस्याओं का मूल कारण है आसक्ती और प्रेम ठहराव की ओर ले जाता है और सफलता में बाधा डालता है जब आप दुनिया के सभी मोह और प्रलोभनों से मुक्थ हो जाते हैं तो ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपके जीवन में सफलता प्राप्त करने से रोक सके डौत अलग होने का एक मात्र तरीका है कि आप अपने मन को प्रशिक्षित करें और इसे इस मानव रूप की अस्थाईता को समझें अपने कारियों को बुद्धिमानी से चुनें शिव ने पारवती से कहा कि लोगों को कभी भी किसी भी प्रकार की कारवाई में लिप्त या संबध नहीं होना चाहिए जिसमें शब्दों, कारियों और विचारों या मन के माध्यम से पाप शामिल हो मनुष्य जो कुछ भी काटता है वह उसी का फल है जिसे उसने खुद बोया है उसका भाग्य उसके कारियों का परिणाम है इसलिए एक व्यक्ति को इस बात का बहुत ध्यान रखना चाहिए कि वे अपने जीवन और कारियों को कैसे चुनते है